नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें, रेलवे वैकेंसी को लेकर यानी एलपी के द्वारा जो वैकेंसी दिया गया है रेलवे के द्वारा एलपी के लिए, उसमें सीट इतना कम है और उसमें टेक्नीशियन का भर्ती नहीं दिया गया, उसको लेकर लगातार उसी दिन से ट्विटर कैंपेन चलाया जा रहा है। आज भी ट्विटर कैंपेन था, लेकिन अभी आप जब तक ये वीडियो बन रहा है तब तक क्या कोई नोटिस आया, किसी भी प्रकार का कोई बात हुई, इस पर चर्चा करेंगे नवीन सर से। चूंकि अभ्यर्थी को पूरा उम्मीद था कि आज कुछ ना कुछ कहीं आ जाए, कहीं रेलवे के द्वारा कोई ना कोई नोटिस दिया जाए, लेकिन अभी तक क्या कुछ उम्मीद है। सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर बहुत प्रयास हुआ रेलवे को लेकर, अभ्यर्थी भी एक तरफ से प्रयास कर रहे हैं, पूरे देश के शिक्षक भी इस पर लगे हैं, अच्छा तरीका से प्रयास कर रहे हैं, फिर भी आज भी ट्विटर कैंपेन जो हुआ क्या सफल रहा?
ट्विटर कैंपेन हुआ, मिला जुला रहा और कहीं ना कहीं रेल मंत्रालय का ध्यान आकृष्ट करने के लिए ये चीज किया गया था, लेकिन रेलवे के कानों पे जू तक रेंगने का स्थिति नहीं देख रहे हैं, जो कि एकदम सही नहीं है।
जी जी। जी। जी सर। जी।
आप विद्यार्थी का स्थिति देखेंगे, छात्रों की स्थिति परिस्थिति देखेंगे, इतनी ठंड में भी लगातार अभी आप देखेंगे सौ सौ की संख्या में लगातार घूम घूम करके घूम घूम करके एक यूनिटी सा बनाना चाह रहे हैं कि किसी भी तरीके से सरकार तक कैसे बातों को पहुंचाया जाए। वो लगातार हर टीचर से मिल रहे हैं और निश्चित रूप से छात्रों के साथ टीचर भी उतना ही चिंतित हैं, उतना ही परेशान हैं, क्योंकि दिशा दशा दोनों देखने लायक बिल्कुल भी नहीं है उन छात्रों की।
सर
और इस परिप्रेक्ष्य में हम बता देना चाहते हैं एक मुख्य बात की कल हम डीएम साहब के यहाँ भी गए थे तो एक आशंका हमने जाहिर किया था कि मैं भी फिजिकल प्रोटेस्ट की नौबत आएगी, लेकिन छात्र आखिर करेंगे क्या, उनके पास कोई ऑप्शंस भी नहीं है इस तरह का।
जी।
और रेलवे अधिकारियों से भी लगातार बातें हो रही है, तो उन लोगों का सीधा सा कहना था कि छात्र का ये चूंकि इस तरह का राइट बनता है कि इतनी कम वैकेंसी दी गई है तो लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बातों को रखने का अधिकार है उनके पास, लेकिन इस बात का हमेशा ध्यान रखें कोई वैसा काम ना हो जिसमें कि कोई सरकारी संपत्ति का नुकसान हो, कोई जान माल का नुकसान हो या किसी भी तरीके की क्षति की आशंका हो, वैसा काम नहीं करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
शांतिपूर्ण तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बातों को हर परिस्थिति में हर तरह से रखने के लिए वो स्वतंत्र हैं। तो इस बात का आज फिर से हमको आगाह किया गया कि बच्चों को इस बात को समझा दिया जाए कि अगर वो फिजिकल प्रोटेस्ट करना चाहते हैं या कुछ भी इस तरह का एक्टिविटी करना चाहते हैं तो इस बात का गांठ बांध लें और इस बात पर ध्यान रखें कि कोई भी वैसा काम नहीं करेंगे जिससे कि सरकारी संपत्ति का नुकसान हो या और भी कोई नुकसान जान माल या किसी तरह का हताहत होने की संभावना ना हो। इस बात पर एकदम ध्यान देने की जरूरत है।
कई सारे अभ्यर्थी एक आरोप लगा रहे थे आज का जो ट्विटर कैंपेन हुआ कि उन, उनके द्वारा लगातार ट्वीट किया जा रहा है लेकिन उसको डिलीट कर दिया जा, जा, जा रहा है, जब ट्रेंडिंग में आ रहा है तो उसको डिलीट कर दिया, क्या ऐसे भी होता है?
निश्चित रूप से इस तरह का हो रहा था और लगातार फील कर रहे थे, तो बाद में चल करके इस लेकर के हैशटैग बदल भी दिया गया, लेकिन इतना दूर तक उसको पहुँचा दिया गया, समझ में ही नहीं आ रहा था कि चार लाख साढ़े चार लाख बच्चे ट्वीट किए हैं, लेकिन उनका कहीं पर भी उसमें स्थान नहीं दिख रहा था। तो ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का इसमें उस तरह की साजिश नजर आती है कि बच्चों को इग्नोरेंस वाली बात की किसी तरीके से दबा करके रखने वाली बात, मेरे ख्याल से ये चीज बिल्कुल भी उचित नहीं है। छात्रों की मांग 110% जायज है। छह साल से आपने वैकेंसी नहीं दी, 6000 तक वैकेंसी नहीं दी, ड्राइवर के साथ टेक्नीशियन की वैकेंसी हमेशा से आती रही, उसको आप समाप्त कर दिए, वो वैकेंसी देखने को नहीं मिल रही। कम से कम अगर छात्रों के प्रति बहुत श्रद्धा या उस तरह की इमोशन रखना रखते हैं अगर रेल मंत्रालय, तो कम से कम एक नोटिस दे करके उन छात्रों को ये बताया जाए, इस नोटिस दे करके कि आपका हम मार्च में हम वैकेंसी इतनी संख्या में दे रहे हैं, इस इस पोस्ट की वैकेंसी दे रहे हैं, आ, या क्या कर रहे हैं, तो उनका पूरा डिटेल छात्रों को मिलना चाहिए, ये इनका अधिकार बनता है। नहीं तो छात्र इसी तरीके से परेशान रहेंगे और फिर हमको लगता है कि छात्रों को रोक पाना भी मुश्किल नहीं, बिल्कुल असंभव सा होगा।
सर कई सारे अभ्यर्थी आ रहे हैं, लगभग कभी सौ, सौ सवा सौ आ जा रहे हैं, कभी दो सौ आ रहे हैं, कितना मुश्किल हो रहा है उनको समझाना सर, क्योंकि बार बार आपसे मिलने आ रहे हैं, अभ्यर्थी का केवल यही डिमांड है कि सर हम क्या करें, कैसे करें, इस पर सर कितना दिक्कत हो रहा है आप लोगों को समझाना?
नहीं, छात्रों की स्थिति देखकर एक तरीके से रोना सा आ जाता है। उसमें आप बहुत सारे ऐसे छात्रों को देखेंगे कि दो साल, तीन साल, चार साल, उसके घर की स्थिति वैसी नहीं है कि इतना दिन बर्दाश्त कर सकते हैं।
जी। जी।
ट्यूशन पढ़ाते हैं, कहीं काम करते हैं, पार्ट टाइम जॉब करते हैं, सिक्योरिटी गार्ड का नौकरी करते हैं, मतलब कितना कष्ट में रह करके वो लगातार प्रयासरत थे कि एक वैकेंसी हमको चाहिए, किसी भी सूरत में एक बार हमको मौका मिलना चाहिए। और जिस तरीके से उम्मीद था कि आगे इलेक्शन है, कम से कम पचास साठ हजार सत्तर हजार वैकेंसी आएगा ही सेफ्टी कैटेगरी में। आईटीआई कितना मुश्किल से एक एक पैसा सहेज करके पच्चीस हजार तीस हजार पैंतीस हजार लगा करके उन्होंने किया था। माँ बाप कितना आए मेरे पास, सब्जी बेचते हैं, फलना करते हैं, किसी तरह पैसा पूरा करके दिया, वो आईटीआई कर लिया। आईटीआई कौन बहुत अच्छा परिवार का बच्चा करता है, आईटीआई कर लिए कि कम से कम एक नौकरी हम सुनिश्चित कर पाएंगे। और दूसरा ये भी समझना है कि कहीं ना कहीं जो अपने बिहार या हिंदी भाषी क्षेत्रों में छात्र जो गार्जियन का भी इस तरह से मिथ बना हुआ है या छात्रों का भी गवर्नमेंट जॉब के प्रति जो रुझान बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं एक तरीके से घातक भी कई बार हो जाता है कि आप अपना जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण समय जो 25 साल से लेकर 35 साल तक का होता है, 20 साल से लेकर 35 साल का होता है, और ये ऐसा समय होता है तो इस टाइम में जो स्टूडेंट जो भी करना चाहे हर काम, प्राइवेट काम भी संभव है। लेकिन एक बार 35-40 साल आपका उम्र गुजर जाएगा, उसके बाद आप ना घर के रहते हैं ना घाट के रहते हैं, वही स्थिति में एक तरीके से आकर के ये बच्चे खड़े हो गए हैं।
अब देखना यह है कि गवर्नमेंट क्या करती है और ये बच्चों का अगला कदम क्या होता है, ये बड़ी बात है।
सर, यदि बच्चे अपने डिमांड को लेकर, मांग को लेकर यदि जाते हैं, कहीं अपने बात को रखते हैं, तो उनको क्या-क्या ध्यान देना चाहिए? यदि बच्चे कहीं इकट्ठे होते हैं, जिस तरीका से वो लगातार आप लोगों से आ रहे हैं, मिल रहे हैं सभी शिक्षक से, सभी जगह का कमोबेश वही रवैया है जहां स्टूडेंट हर हमेशा क्लास में भी जाते हैं तो केवल वही डिमांड कर रहे हैं, सर अब हम लोग क्या करें। कई एक बार ट्विटर कैंपेन कर लिए, दो सालों से कर रहे हैं, इधर वैकेंसी आने के बाद चार पांच बार कर लिए उसी दिन से। सर उनको किन किन बातों को ध्यान देना
निश्चित रूप से आप देखिएगा, हम लोगों को भी लगातार प्रशासन के द्वारा अलर्ट जारी किया जा रहा है कि क्योंकि उनको भी अंदेशा है कि 27 को हो ना हो एक बड़ा प्रोटेस्ट ये सारे बच्चे करें, तो इसमें टीचर की क्या भूमिका रहेगी इस पर लगातार उन लोगों का ध्यान है।
जी। जी। जी।
लेकिन वो लोग हमेशा हम लोगों को यही लगातार कह रहे हैं, अलर्ट जारी कर रहे हैं कि आप बच्चों को समझाइए, लोकतांत्रिक तरीके से बातों को रखने का उनका 110% अधिकार है, लेकिन हमेशा इस बात का ध्यान रखें किसी भी सूरत में किसी भी तरह का क्षति किसी को ना पहुंचाए, ना रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचाए या अन्य सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाए, इसके बारे में। क्योंकि इससे क्या होगा कि जो रियल में कई बार क्या होता है कि इस तरह का भीड़ में कई असामाजिक तत्व घुस करके उसका एक अलग दिशा में मोड़ देते हैं।
जी। जी।
तो जो रियल में इस तरह का कांड करते हैं वो तो निकल जाते हैं उसी समय, और जो निर्दोष बच्चे हैं वो इसमें जाकर के फंस जाते हैं आगे चल करके।
जी। पिछला बार भी बहुत सारे लोग फंसे।
और पिछले बार भी बहुत बच्चों का करियर डैमेज हो चुका है, करियर दांव पर लग चुका है। इसलिए छात्र भी अगर इस तरह के प्रोटेस्ट में शामिल होते हैं तो जरूर इस बात का ध्यान रखेंगे, जो भी बातें बताई जा रही है किसी भी बिल्कुल अहिंसात्मक तरीके से अपनी बातों को सरकार के समक्ष पहुंचाने का प्रयास करेंगे और बिल्कुल योजनाबद्ध तरीके से किसी भी तरह का हानि आ, या नुकसान सरकारी संपत्तियों को एकदम करने का प्रयास नहीं करेंगे, नहीं तो आपके करियर पर बड़ा सा प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। और वो नुकसान वो आप दूसरों का नुकसान नहीं कर रहे हैं बल्कि खुद का ही नुकसान कर रहे हैं। आखिर वो सरकारी संपत्ति किसकी है? सरकार की है, वो आप ही की संपत्ति है। इस बात को ध्यान में हमेशा रखना होगा।
Railway अभ्यर्थी को, अभ्यर्थी के लिए नवीन सर का साफ तौर पर सुझाव है, साफ तौर पर कहना है कि जिस तरीका से प्रशासन के द्वारा लगातार बताया जा रहा है कि यदि आपका ये लोकतांत्रिक अधिकार है, आप अपने डिमांड को रखते हैं, लेकिन उसमें पूरा ध्यान रखें किसी भी प्रकार का कहीं कोई दिक्कत ना हो, कहीं आपसे कोई नुकसान ना हो, कहीं कोई क्षति ना हो, आसान तरीका से, साधारण तरीका से अपने बातों को रखा जा सकता है लोकतंत्र में और वहां से आपकी बात मान ली जाएगी। अभी भी उम्मीद है सभी शिक्षकों को कि कहीं ना कहीं रात ना रात, देर रात तक कहीं ना कहीं कोई नोटिस दे दिया जाए या अगला दिन तक दिया जाए। यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद।